नमस्कार दोस्तों, आप हैं Incredible Bharat Vlog पर। आज आपको हम उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर, जिसका नाम है शारदा नहर, के दर्शन कराएंगे, जो ब्रिटिश पीरियड में बनी थी। 1920 से 1928 के बीच में यह बनाई गई थी। 1918 में इसका प्रोजेक्ट तैयार हुआ था। यह जो सामने आप नहर देख रहे हैं, यही शारदा नहर है। इस नहर को उत्तर प्रदेश में एक स्थान है, या अब कह सकते हैं उत्तराखंड में है बनबसा, खटीमा तहसील के पास, वहीं से बैराज बनाकर इस नहर को निकाला गया है। इस नहर की जो शाखाएं और प्रशाखाओं सहित इसकी जो कुल लंबाई है वो लगभग बारह हज़ार तीन सौ अड़सठ किलोमीटर है। इसी नहर के ऊपर खटीमा जल विद्युत केंद्र भी बना हुआ है और इस नहर का पानी रायबरेली के लिए बहुत ही उपयुक्त है, क्योंकि ये रायबरेली के लिए जीवन रेखा कहलाता है। इसी नहर के ऊपर लखनऊ में एक पुल बना हुआ है जो ड्रीम वैली पार्क के पास, नीचे से गोमती नदी बहती है, ऊपर से शारदा नहर बहती है, जो देखने योग्य है। इसी तरह आप जब रायबरेली में आएंगे तो नीचे से सई नदी, ऊपर से शारदा नहर बहती है, जो बेहटा पुल के नाम से जानी जाती है। ये नहर जो है रायबरेली की जीवन रेखा कहलाती है और यह किसानों के लिए रीढ़ का हड्डी का कार्य करती है, क्योंकि जब से इस नहर का आगमन ज़िले में हुआ है तब से यहाँ के फसल का उत्पादन क्षेत्र बढ़ गया है। जगह जगह पर बैराज बनाए गए हैं। इसी नहर का पानी लखनऊ डिस्ट्रिक्ट गोसाईगंज के पास एक नदी छोटी सी बहती है, लोनी नदी, उस उसी को जल दिया जाता है और इसी से ही जौनपुर शाखा भी निकाली गई है। मतलब कई क्षेत्रों के लिए यह वरदान का कार्य कर रही है शारदा नहर। और यह रायबरेली लखनऊ हाईवे से सेहगो तवनपुर के लिए भी जाती है। वहीं के पास में एक आर्यकुल इंस्टीट्यूट भी स्थित है। इस नहर में काफ़ी मनोहर दृश्य भी देखने को मिलते हैं और लगभग चौदह डिस्ट्रिक्ट से होकर यह गुजरती है शारदा नहर। मेरी जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को आगे फॉरवर्ड करिए। धन्यवाद।